हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पोहा का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसे बहुत ही कम समय में आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, ऊपर से क्रिस्प रहेगा और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जालीदार रहेगा। बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो इसी तरह की रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने पोहा ले लिया है एक कप, इसे हम बॉल में डाल देंगे। आप कोई सा भी पोहा ले सकते हैं। साथ में हमने एक कप पानी भी डाल दिया है। और अब पोहा को अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे। इसका जो भी हल्का फुल्का डस्ट है वो सारा निकल जाए और अच्छे से दो तीन पानी से साफ़ कीजिएगा। तो चलिए हमने इसे अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा पानी जो पहले वाला था निकाल दिया था, बस थोड़ा सा पानी और डाल देंगे इसमें। और तीन चार चम्मच पानी डालने के बाद इसे इस तरह से मिक्स करके इसे थोड़ी देर के लिए रहने देंगे, पाँच मिनट के लिए। उसके बाद ये अच्छे से फूल जाएगा और फूलने के साथ साथ ना सॉ मतलब कि सॉफ्ट हो जाएगा और उसके साथ साथ ये थोड़ा सा गीला टाइप का ही रहेगा। आ, आपको इसे पूरा पूरी तरीके से ड्राई नहीं करना है, ठीक है। अब चलिए हमने एक मिक्सर जार ले लिया है, इसमें हम पोहा को डाल देंगे। इस नाश्ते की रेसिपी आपको पसंद आए तो आप प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए हमने सारे मिक्सी में डाल दिए हैं पोहा। उसके बाद इसमें हम लेंगे आधा कप गेहूं का आटा और एक चौथाई कप दही ले लेंगे। दही नॉर्मल ही लिया है, आप चाहे तो हल्की खट्टी भी ले सकते हैं। अब इसी बॉल इसी बर्तन से हम पानी थोड़ा ले लेंगे, एक चौथाई कप या उससे भी थोड़ा सा कम। उसके बाद इसका ढक्कन लगा कर ना हम इसे पीस लेंगे। मिक्सी को चला देते हैं अच्छे से, इस तरह का पीसकर तैयार हो जाएगा। तो ज़्यादा पानी आपको इसमें नहीं डालना है क्योंकि ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं करना है, एकदम गाढ़ा ही रहना चाहिए। ये देखिए, आपका थोड़ा सा भी पतला हो जाता है तो आप थोड़ा सा गेहूं का आटा आप और मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से रहना चाहिए। तो चलिए इसे हम बॉल में निकाल लेते हैं। और बैटर ऐसा होना चाहिए ना कि गिराने पर एकदम पकौड़े की तरह गिरे, इस तरह से। अब चलिए इसमें हम कुछ थोड़े से मसाला मिलाएंगे, बहुत ज़्यादा मसाला नहीं मिलाएंगे। इसमें हम ले लेंगे थोड़ा सा हरी मिर्च बारीक कटी हुई, तीन हरी मिर्च लिया है, आप चाहे तो इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके लिया है हमने। उसके बाद चिली फ्लेक्स लेंगे, एकदम बारीक वाली है, आप चाहे तो इससे मोटी वाली भी ले सकते हैं या फिर मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा आधा चम्मच हमने ले लिया है सफ़ेद तिल, इससे क्रंची भी होगा नाश्ता और टेस्टी भी बहुत लगेगा। यहाँ पर नमक स्वादानुसार डाल देंगे।
अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ, थोड़ा ज़्यादा मात्रा में। आप चाहे तो इसमें शिमला मिर्च और भी कुछ गाजर वगैरह आप डाल सकते हैं, डालना चाहते हैं तो बारीक करके डालिएगा। प्याज भी डाल सकते हैं आप, हमने यहाँ प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है। इसे हमने अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद लास्ट में हम डालेंगे यहाँ पर मीठा सोडा। मीठा सोडा हम लेंगे बस दो तीन चुटकी ही लेंगे, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप यहाँ पर इनो भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच इनो डाल लीजिएगा और इसे मिक्स कर लीजिएगा। और मिक्स करते करते आप ना दूसरे साइड ना कढ़ाई में या पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दीजिएगा, क्योंकि इस मीठा सोडा मिक्स करने के बाद तुरंत ही फटाफट से बनाना शुरू कर दीजिएगा, अच्छा रहेगा। अब चलिए, मैंने पहले से ही तेल को गर्म करके रखा है, तो बस हाथों से इस तरह से बैटर को उठाएंगे और तेल में इस तरह से डालते जाएंगे। मीडियम आंच पर ही तेल को अच्छे से गर्म करना है, उसके बाद ही डालना है। छोटी-छोटी बड़ियों की तरह हम इसे डालेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं डालेंगे क्योंकि अंदर से पकने में भी आसानी होगा छोटा-छोटा अगर डालेंगे तो। ये देखिए, आप ना दो चार पहले फ्राई करके देख लीजिएगा अच्छे से पक रहे हैं या नहीं, क्योंकि अच्छे से क्रिस्प नहीं हो रहा है, ऑयली हो रहा है, तो आप थोड़ा सा गेहूं का आटा आप और मिक्स कर लीजिएगा चमचे से बैटर में। अब ये देखिए अच्छे से ये थोड़ी ही देर में ना अच्छे से कलर आने लगता है। अब देखिए पकौड़े वाला कलर आ जाए तब तक के लिए इसे फ्राई कीजिएगा। अब देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, तो चलिए अब हम इसे निकाल लेंगे। बस दूसरा भी उसी तरह से हमें डालना है, लेकिन ध्यान रखना है दूसरे बारी में भी अच्छे से तेल गर्म होना चाहिए। तो चलिए, आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में लाइक का बटन दबा दीजिएगा। इसी तरह के और भी रेसिपी के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।